इस सेशन में पीसी में किस तर ऑपरेटिंग सिस्टम को इस्टॉल करते हैं इसको सिखेंगे अल्री हमने एक पीसी एसेंबल किया एक न्यू पीसी एसेंबल किया है जिसका मदरबूर्ड गिगावाइट का एस डेबल बन जिरो एम डैश एस तू था और प्रोसेसर इंटेल का आई थरी सेवन जनरेशन प्रोसेसर ता इस पीसी को अल्रीड हम लोग ने एसेंबल कर लिया है अब इसमें हम ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करने जा रहें इस्टॉल करने वाले काफी ऑपरेटिंग सिस्टम में मार्केट में तीन बड़ी कंपनियां जो हम अकसर देखा करते और अकसर जानते उसके बारे में माइक्रोसॉफ्ट है लेनक्स है और मैक है यह तीन नाम हमारे को अल्रीड पता है काफी लोग इसके बारे में जानते भ आप इंस्टॉल करने से पहले आपको यह कंफर्म करना है कि आपने सारे डिवाइस को प्रॉपरली कनेक्ट किया है सारे प्रिफर्स को प्रॉपरली कनेक्ट किया है पीसी से आपके डिवाइसस प्रॉपरली फंक्शन कर रहे हैं आपने पीसी का पोस्ट भी देख लिया है रहां सी了吧 ढ़ारोंस्ट पी डेकर लिया है आपको शुर है कि आतने सारी जिसे प्रॉपर ले टेस्ट कर लिए इसके बाद आप ये प्रोसेज्जाफ कीonta है किस तरह से ऊपरेटिंग शिस्टम को ineffective आप किो किस दर्थ हंई हम हम इस्टॉल करते हैं तो कईयों और प्रोसेज़ जिसके पॉलू करने करते हैं जैसे शुक्त ओने संव copyright के जाए और किस तरह से उसमें operating system installed की जाए तो किस तरह से कि हम लोग किस्ता से driver को install करेंगे और किस तरह से उसमें application install करेंगे ये भी देखेंगे साथ में तो सबसे पहले हमको ये confirm करना है कि हमारे डायरे सारे devices properly connect है second step जो है आप operating system किस तरह install करने हो किस device से आप operating system को install करें जो old method of operating system install करने का था वो floppy disk था floppy disk के जरिए operating system install की जाती थी जब DOS हुआ करता था DOS operating system थी अब floppy disk का जमाना नहीं है absolutely market से वो out है market में भी कहीं पर भी available नहीं है और उनके जरिए अजठी बाद की जाती है तो हमने पी यह işte free can है कि हम DVD room के जरीँ और डब्योच रियो के जरीए ही operating system install करेंगे हम जो देखेंगे किस तरह से DVD drive के जरही operating system install की जाती है और भी options जरे operating system को install करने के अप network card के जरे install कर सकते हो इन drive के जरे install कर सकते हो तो other options में available है operating system को install करने के लिए बट यहां पर जो हमने option choose किया है वो DVD drive को choose कि और especially external USB external DVD drive को choose किया है ताकि आपको पता चलके किस तरह से external DVD drive को connect किया जाता है और फिर BIOS में किसे set किया जाता है और फिर किस तरह से operating system install की जाती है क्योंकि काफी हमने दिखा कि internal जो DVD drive है उसके जरी काफी लोगों ने इंटरनेट पे दिखाया है कि किस तरह से operating system DVD drive के जरीए install की जाती है हमने basically option को चुछा कि हम externally drive के जरीए operating system install करना आपको बताएंगे तो आपके पत्स Windows के CD होना जरूरी है और आपके साथ में externally drive भी होना जरूरी है और थोड़ी basic information आपको BIOS के बारे में भी होना जरूरी है जैसे हम PC को on करेंगे किस तरह से BIOS में इंटर किया जाता है basic input output system में किस तरह से इंटर किया जाता और किस तरह से basic setup किया जाते ताकि हम operating system को install कर सके जब हमारे disk formatted नहीं होती है कि हमने partition नहीं create किये वरते hard disk में तो हमको सबसे पहले जो boot system है वो external DVD drive या internal DVD drive या और किस device के जरीए करना होता है BIOS में जाके priority हमको उनको देनी होती है कि हमको external CD drive से या internal CD drive से हमको boot करना है और फिर boot करने के बाद आपके formatting procedure शुरू हो जाता है अब एक जिसको और दिहान रखे यह जो operating system CD में है यह installable operating system बोली जाते है मतलब इसके जरीए operating system को hard disk में install किया जाता और जब यह hard disk में install कर देते हैं तो वह operating system बजाते installed operating system मतलब उस operating system के जरीए फिर किसी और PC में जाके install नहीं कर सकते आपके especially installable operating system के जरीए ही PC को install करना साही format है साही way है तो हम हमारे पास DVD of operating system होना जरूरी है और उसके जरीए ही हम installable DVD हमारे पास होना जरूरी है और उसी के जरीए हम operating system को install करेंगे कई चीज़े आपको धहन में रखने install करते हुए कि आपको properly monitor पर ध्यान रखना है आपको bio setup पर ध्यान रखना है आप पस कई windows सामने आएगे कई messages आपके बास सामने आएगे उस message को properly read करना फिर ही आगे बढ़ना है तो अब हम session की तरफ चलते हैं installation की तरफ चलते हैं